गेहूं में होगा तगड़ा फुटाव, एक पौधे से निकलेंगे सौ कल्ले। किसान भाइयों, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम गेहूं में कल्लों को बढ़ाने के बारे में बात करेंगे। अगर गेहूं के पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव और ज़्यादा से ज़्यादा कल्ले होंगे तो पैदावार भी ज़्यादा निकलेगी। कुछ ऐसे खाद मैं आपको बताऊंगा जिनका प्रयोग कर किसान भाई कम से कम खर्चे में गेहूं की फसल में ज़्यादा से ज़्यादा फुटाव कर सकते हैं, कल्लों की संख्या को बढ़ा सकते हैं। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो को लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, गेहूं की फसल में अगर समय समय पर आप पोषक तत्वों या खादों की पूर्ति कर देंगे तो फसल एकदम स्वस्थ रहेगी, हरी भरी रहेगी, तो पौधे में फुटाव ज़्यादा आएगा। किसान भाइयों, गेहूं में कल्लों को बढ़ाने के लिए 30 दिन के बाद आपको अपने गेहूं की फसल में एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे करना है, क्योंकि फसल को नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की आवश्यकता बुवाई के अलावा बाद में भी होती है। बुवाई के समय किसान भाई एनपीके बारह बत्तीस सोलह के साथ गेहूं की बुवाई कर देते हैं तो ये तीनों तत्व फसल को मिल जाते हैं, लेकिन बाद में भी अगर पौधे में इन तत्वों की पूर्ति हो जाए तो फसल में पीलापन भी नहीं आता है, पौधे की ग्रोथ बढ़ती है, पौधा हरा भरा बना रहता है, पौधे में कल्ले अधिक निकलते हैं, फुटाव ज़्यादा होता है। एनपीके उन्नीस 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 में उन्नीस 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 के अनुपात में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास पाए जाते हैं। यह पानी में घुलनशील खाद है। स्प्रे के माध्यम से आप इसकी एक के जी मात्रा को 150 लीटर पानी में घोलकर एक एकड़ में स्प्रे कर सकते हैं, जिससे मिनिमम खर्चा आपका सौ रुपये के आसपास का आएगा। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। गेहूं की फसल हरी भरी हो जाएगी, अच्छी सी ग्रोथ करेगी। पहला काम करना है एनपीके उन्नीस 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 का स्प्रे। इसी के अलावा अगर गेहूं की फसल में जिंक तत्व की कमी हो जाए तो भी फसल का विकास रुक जाता है, फसल की बढ़वार नहीं होती है, फसल कमज़ोर रहती है, कल्ले कम निकलते हैं। जिंक की पूर्ति के लिए आप जिंक सल्फेट का यूरिया के साथ प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा स्प्रे के माध्यम से भी आप चिलेटेड जिंक का स्प्रे कर सकते हैं, जिससे गेहूं में हरापन आता है, पौधे की ग्रोथ अच्छे से होती है, जिससे कल्ले ज़्यादा निकलते हैं, फुटाव ज़्यादा आता है। चिलेटेड जिंक भी मार्केट में आसानी से मिल जाता है, यह भी काफ़ी सस्ता होता है, इससे भी लागत कम आती है, इसका भी सौ फीसदी रिजल्ट किसानों को मिलता है। गेहूं में कल्लों को बढ़ाने के लिए किसान भाई चिलेटेड जिंक का स्प्रे भी कर सकते हैं और गेहूं के प्रति पौधे में कल्लों की संख्या को बढ़ा सकते हैं। इन चीज़ों का प्रयोग करने से लागत कम आती है, इनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है, लंबे समय तक रिजल्ट मिलता है, जिससे किसान भाई कम खर्चे में गेहूं की फसल में कल्लों को बढ़ा सकते हैं। अगर कल्ले ज़्यादा निकलेंगे तो पैदावार भी अधिक होगी। किसान भाइयों, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप गेहूं में कल्लों को बढ़ाने के लिए कौन सा खाद देते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को बढ़ चढ़कर लाइक और अपने किसान भाइयों के पास शेयर करें। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।